अल्ट्रा भक्ती चैनल पर आपका स्वागत है और नए वीडियोज के लिए सब्सक्राइब करें और बेल वाले बटन को दबाना न भुलें कर सभी गत्गत हो जाते हैं यदि मुझे मेरी मा न मिली तो मैं नीले आकाश को चीर कह रख दूगा इस प्रिथ्वी को निचोड डालूगा चारों और प्रिथ्व का महातांडव होगा महातांडव रक्त की नदियां बहेंगी और हाहातार के भायानक स्वर से संसार की समी जेजे श्रीपागनेश किस मूर्ख ने तुम्हाना नाम कमला सुमच दिया तुम तो महाबूर्ख से भी अधिक मूर्ख हो मूर्ख सबराठ हो आज से हम तुम्हें मूर्खासुर बुका रहेंगे दुश्ट क्या अंचण भग रहा है तूं जेजे श्रीपागनेश मैं माता यमलोक पहुंच जाएगी मूर्खासुर नहीं माता पुत्र का मिलन कभी अशुब नहीं हो सकता कभी अशुब नहीं हो सकता उस समय तुम मेरे प्रहार से बच कर भाग निकला था तुम आज तुझे नहीं छोड़ूँगा मैं जेजे श्रीवा गनेश मैं भागूगा जेजे शीवा गनेश मैं जेजे शीवा गनेश कर रहा हूं भूल जापनी माता को नहीं है दुष्ट दयासुर असुर्जादी के नाम पर बहुत बड़ा गलंख है तू बहुत बड़ा तू और तेरा गणेश मेरे सबसे बड़े शत्रू है तेरे गणेश ने मेरे महान पिता सिंध डेट्य का वद किया था और तेरे उसी गणेश ने अधर्वत भी गुभा में ठैक दिया था तेरी बुद्धी को ठिकाने लगाने के सिवा मैंने आज सक कुछ नहीं किया पर तू आज करूंगा मैं तुझे उठागर ऐसी जगा फेकूंगा जहां गिरकर तेरी बुद्धी ठिकाने आ जाएगी जे जे शिवा गनेश्ट अगर तो कहती है तो मैं देवकी कि खोज अधोरी छोड़कर वापस लोट चलती हूं जैसे गानेश महाराज की इच्छा पुत्रे ये तो राक्षास है, राक्षास से भागो, हम दोनों को उठाना जाएगा भागो पुत्रे भागो बचाओ, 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 बचाओ क्या है क्या है, क्या है। कई है, क्यों हो तुम दुनंग। आर। और इतने घबराईयों क्यों हूँ। वहू हम दुन कम धियंने जा लिनना चाहता है। कैंप अहरे इस गाव में तो मंगल-मूर्ति-विगनहरता का गनिश महराज विराजमान यह राक्षस नहीं आ सकता है का ज़रूर तुम दोनों को ब्रह्म हुआ होगा कि देवकी देवकी तुम मेरी सखी देवकी तुम यहां पिछले कितने सालों से हम यहां से वहां भटकते फिर रहे हैं आज गणिश महाराज के क्रिपा से तुम कि देवकी माल जी वो हमारे पीछे यहां तक को नहीं आएगा ना कौन किसके बाद कर रही हो तुम क्या कोई तुम्हारा पीछा कर रहा है आपको आपको ढूंदते हुए हम जब हम गाउं में गनिशी के मंदिर पहुचिए तो अचानक आसमान से एक भयनक सा भयनक सा राक्षस जमिन पर चिकते चिलाते हम दनों पर आगी रहा और वो हम दने को मारना चाहता था है इसलिए हम राक्षस क्या वो अभी भी तुम्हारा पीछा कर रहा है अभी तो वो मंदिल में बेसुद पड़ा हुआ है बेसुद प वो तो गड़ेश जी के मंदिर में गिरा है और गड़ेश जी अवश आवाश आपने भुक्तों की रक्षा करेंगे अवस रक्षा करेंगे द्यव कैशन ll तुम्हारे यह जमान मेरी पुत्रे विज्य को भी गड़ेश महराज की क्लिपा पर बहुत उष्वास है विज्या विज्या इतने बड़ी हो गई तु अरे इतने सिथी जब मैंने तुझे देखा था आ पुत्री आ मेरे रदे से लग जा आ पुत्री विज्या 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 देव की बेहन देनों वेनों कहीं दिखाई नहीं पड़ रहे है हाँ मुझा भागन की कहानी बहुत लंबी है केट की समय के साथ तुम सब समझ आओगी परन्तों बस इतना समझ लो कि मुझे भागन को अकेला छोड़कर दिनों और बीनों नजाने कहां चले गए कि मुझे पूरा विश्वास है कि मेरे गड़ेश जी की क्रिपा उन्हें जरूर वापस लेकर आएगी कि अब और अधर प्रेश्ट मत करो कि रात बहुत हो चुकी है कि अबागनेश यद्यस्य वागनेश यद्यस्य वागनेश प्रॉट प्रॉट और सुद़ीन और रे ममलग कराओ करें है कि मैं तुम्हें प्रणाम नहीं करूंगा और नहीं तुम्हारी जयजयकार करूंगा जानते होना क्यों क्योंकि प्रणाम तो उसे किया जाता है जो आधर के योग के हो जयजयकार तो उसकी होती है जो नियाएवान हो तुम तो अन्याई हो अन्याई हो अन्याई मिश्चुर हो तुम और अपने भक्तों को भॉर कस्ट और दुख देकर परीक्षा का पहाना बरती हो तुम्हें तुम्हें प्रणाम नहीं करूंगा कि यह लोग कि यह लोग तुम्हें सुख करता कहते हैं तुम्हें दुख करता कहना ही पसंद करूंगा कि मैरे चन्द सब्सक्राइब आज तक कितने दुखते हैं तुम्हे मुझे कि जन्म होते ही मेरे मेरे माता पिता को तुम्हें अपने पास पुलाएं कि मैरा कि मैरा चुड़वा भाई दिनु दिनु को कोई उठाकर ले गया और अर तुम कि तुम इसी मंदिर में बैठे बैठे मेरी कस्तों का तमाशा देखते रहे तुम कि अगर गर की सेव और चाकरी करके देव की बुआ ने मुझे पाला मेरा लालन पालें जिया उन्होंने तब भी तुम्हें दयाने यह आई तब्र आते भी कैसे आते भी कैसे अध्यूं पत्थर में जीवन नहीं होता अरे तुम होगे तब तो दया करोगे केवल पत्थर हो तुम केवल पत्थर यह लोग कि यह लोग है यह मुझे नास्तिक काऩे है नास्तिक कैते रहे मुझे उनकी कोई परवान है केते रहे उनका जोमन में आए केंगे रहे वो अले जो runs टिख हैो वोव affiliated क्या पाते है मेरी देव की बुऊ मेरी देव की बूआ तो तुमारी परम्भक्त है ना पिर क्यों दिया उनको इतने कस्ट, क्यों धकेल दिया उनको दुखके बयानक दुजल में तुमने। देख लेना एक दिन, हर एक मनुश्य को विश्वास हो जाएगा कि तुम केवल एक पत्थर हो, केवल पत्थर। तुमारी भक्ती एक भ्रम हो। तुम्हारा नाम एक छल है छल, कि तुम्हार गर। केवल तुम्हारे कारण, ये गाउवाले मुझे बार बार इस गाउव से बाहर निकाल देनी की धमकी देते हैं। पर्म्तु, पर्म्तु ना मैं तुम से डरता हूँ, और नहीं इन गाउवानों की धमकी से। अरे, जब तुम किसी का भला नहीं कर सकते, तो बुरा भी, क्या कर पाओगे तुम, क्या कर पाओगे पुरा तुम बगवान कौन हो, कौन हो तुम, कौन हो तुम और इती रात, इती रात में कौन गणिश, गणिश, गणिशति में क्या गणले तुम कॉका हाओएगे तुम. तुम homeless of गणिश, गणिश्वर से थो स्यारी कि रूज़ से प्रगधा या? कहीं तुम, कहीं तुम, कहीं तुम मजह दंडितो नहीं कर दर्त? नहीं। मैं तुम्हें दंडित करने नहीं आया, सुरो, मैं भी तुम्हारी तरह इस गणेश का शत्रू हूँ, क्योंकि इसने मेरे पिताखी निर्मम्ता से हत्या कर दी थी, यदि तुम मेरा साथ दोगे, तो हम तोनों मिलकर इस से प्रदिशोद ले सकेंगे तुम मुझे कोई, कोई साधारन मनेशों दिखाई नहीं पड़ते, देखो, देखो सचचच बताओ कि कौन हो तुम मृत्र, क्योंकि शत्रु का शत्रू, मित्र होता है, मैं भी तुमारा मित्र हूँ, म्त्र और मुझे पैभीत होने की भी कोई आवशकता नहीं है, तुम मेरे साथ चलो, में तुमारे सारे कश़्प दूर कर दूंगा कश्पुर? मुझे से फैभीत मत हो मित्र आओ आओ मेरे साथ आओ जैश्रीमा गनेश जैश्रीमा गनेश प्रभू आपकी ये लीला देखकर तो मेरी बुद्धी ही चक्रा गई है नजाने इन दो गनेश शक्रूओं के बिलन का क्या पढ़िना होगा इस अंसागी रक्षा करना मंगल मूर्ती रक्षा करना जैश्रीमा गनेश प्रभू अम नमश्रीवाई महादेव आपको मेरे सम्मान परमदेव श्रीमा गनेश की इच्छा का संकेत मिल गया होगा मैं यहां आपसे और गौरी पूत्र से यही जानने के लिए आया हूं कि मुझे माता अधिती को बताकर विदा लेनी चाहिए अथ्वा बिना बताए देवादीदेव एक बार पहल मेरे भी मैं माता अधिती को पूत्र वियोक में दुखी होते देख चुका हूं मैं नहीं चाहता कि माता को मेरे कारण दुख हो कि अज़े कि कि मैं यूरेश्वा इतनी रात को तुम यहां कि चलो कि देवादीदे महादेर मेरे जाने के बार मैं यूरेश्वार माता अधिती को हर प्रकार से स्नेय प्रदान करके मेरे अभाव से दुखी नहीं होने देंगे इसलिए अब बुझे परमदेर श्री महागनेश की इच्छा का सब्मान करते हुए उन्हें की महा जोती में विलीन उन जाना चाहिए मुझे übrigens परंद आफकी आग्या और गॉरी पूत्र का परमार्स पाई भिना मैं ऐसा नहीं कर सकता कि श्री महागनेश के आफतारों को श्री महागनेश की लिला देखकर चकत होना शोबा नहीं देता गौरी पुत्र, नौयुरेश्वर, तुम दोनों को जो कुछ भी कहना है, वो महतकट के समान हमारे समीप आकर कहो। तुम तीनों श्री मागनेश के अवतार हो। इसलिए श्री मागनेश की एक्छा और लीला खाक्यान तुम्हें अवश्य होगा। महतकट की बात भी तुम दोनोंने अवश्य सुनी है। इसलिए कोई भी निर्णे करने से पहले हम तुम्हारे विचार जानना चाहते हैं। परामर्ष देने में तुम दोनों इतना समय क्यों लगा रहे हुए। हमारा विचार जानने के लिए आपको प्रदीक्षा करनी पड़ी। इसके लिए हम शमा चाहते हैं। सच तो ये है पिताश्री कि ये महतकट की महानता है। पराम देव श्री महागणेश की इच्छा का संकेत पाकर भी। ये हमारे परामर्ष और आपके आग्या के बिना परम देव श्री महागणेश की और प्रस्था नहीं करना चाहते। परन्तु इनका जाना अनिवार है। इसलिए मैं मयुरेश्वर इनकी इच्छा का सम्मान करने के लिए प्रस्तो थू। मैं माता अधिती को इनके व्योग का दुख नहीं ओने दूंगा। परन्तु। कहते कहते रुक्यों गया मयुरेश्वर तुम। महादेर, माता अधिती, मेरे होते वे भी महातकट को एक शण के लिए भी नहीं भूलती। इनके ही व्योग में आशु बहाती रहती है। यही मेरी चिंता का कारण है। गणपती की बुद्धी और चतुराई सारे संसार में प्रसिद्ध है। अपने विवेग और भुद्धी से तुम्हें इस समस्या का समधान स्वयम करना होगा। इस समस्या का सबसे सरल उपाई यही है कि मयुरेश्वर महतकट बन जाए। यह कैसे संभव होगा। असंभाव को संभव करने वाले हम परमदेर श्री महागणेश के अउतार है। जब हम एक सादावन वालक शिवदत का रूप लेकर माता अधिती के समीव गए थे। तब भी वे मुझे कहां पैच्छान पाई थी। सतिवचन मयुरेश्वर तुम्हें महतकट के रूप में देखकर माता अधिती पुत्र प्रेम के मोह में मगन हो जाएंगी। और महतकट की चिंता का अंत भी हो जाएगा। यदि तुम दोनों का यही विचार है तो मैं इससे स्विकार करता हूँ। पितार श्री के सहमती के बिना हम अपने विचार को अंतिम रूप नहीं दे सकते। बुद्धि और चत्राई के नाम पर यह तो माता के साथ छल हुआ। मैं इससे सहमत कैसे हो सकता हूँ। श्री महागणेश के अफदारों को लज्जित और निराश होने की आवशक्ता नहीं है। स्थिति समय और देवी अधिति के महुतकर प्रेन को देखते हुए कुछ समय के लिए तुम तीनों के विचारों को हम सहमती दे सकते हैं। तुम तीनों ये भलिभात जानते हो कि सत्य पर पड़ा हुआ असत्य का परदा अधिक समय तक स्थाई नहीं रहता। हम आपका संकेत समझ गए पितार्श्री। हमारी योजना माता अधिथी के रिदे को कष्ट पहुचाए। उससे पहले ही हम उने सत्य बता देंगे। क्यों मयूरेश्वर। यही उचित होगा गौरी पूत्र। महादेर आप मुझे आज्या दें। तुम्हारे कर्तव्यों का दिलना हो चुका है मयूरेश्वर। अपनी बुद्धी और चत्रुआय का प्रयोग करते हुए अपने आवतार को सार्थक करोगी। तुम्हारा कल्यान हो। महादेर माता की चिंता का आँदोने के साथ मेरे ऐस आवतार के समस्त कारें पूरूना हुए। अब मुझे भी आज्या दें। प्राव्टिया आज्या आज्या आइए। इसए बाभी अवगे एशिते आए। आयाए। हुआ आखकि आए। आखकि आए। प्रेश्ट बम्रेश्ट प्रेश्ट करना है